Hello everyone, welcome to Magnet Brains. मैं अभिषेक कुमार। Magnet Brains अकेला एक ऐसा प्लेटफॉर्म जो कंप्लीट एनसीईआरटी बुक, एनसीईआरटी एग्जाम्पलर और बेस्ट पब्लिशर्स की बुक आपको कंप्लीट थ्योरी और सॉल्यूशंस के साथ प्रोवाइड करते हैं। इसी के साथ में अकेला एक ऐसा प्लेटफॉर्म जो आपको तैयारी करवा रहा है एनटीएसई एग्जाम और ओलंपियाड एग्जाम्स की भी। Complete 100% free education, best material और बेस्ट फैकल्टीज ही आपको यहाँ पर बेस्ट मटेरियल डिलीवर करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने इस वीडियो को। इस वीडियो में हम लोग कवर कर रहे हैं क्लास 6 स्टूडेंट्स आपके लिए Exercise 5.9। एक अच्छी एक्सरसाइज, सिर्फ दो ही क्वेश्चन है। Chapter 5 से है ये, जो है आपका नाम चैप्टर का Understanding Elementary Shapes. ये दो क्वेश्चंस आपके एक लॉजिकल क्वेश्चंस हैं जो आपके आसपास ही लाए करते हैं। That means आपको फिगर्स देख के आपको सिर्फ उनके नाम बताने हैं। तो मैं कहूँगा यहाँ पे जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि वहाँ से रिलेटेड क्वेश्चन आ सकता है आपके स्कूल टेस्ट या स्कूल एग्जाम में। तो चलिए, पहला सवाल आपके सामने कुछ इस प्रकार से था कि आपको कुछ ड्राइंग्स बनाए हुए हैं और यहाँ पे उनके नाम लिखे हुए हैं, लेकिन रैंडम नाम लिखे हुए हैं। That means आपको मैच द फॉलोइंग यहाँ पे करना है। यहाँ पे कौन सा फिगर कोन को रिप्रेजेंट कर रहा है, कौन सा फिगर स्फीयर रिप्रेजेंट कर रहा है, कौन सा फिगर सिलेंडर रिप्रेजेंट कर रहा है, कौन सा फिगर जो क्यूबॉइड है और पिरामिड रिप्रेजेंट कर रहा है। तो आपको सिर्फ मैच द फॉलोइंग करना है, that's all. अब देखिए कोन, कोन मतलब आइसक्रीम का कोन। आइसक्रीम का कोन अगर आप लोगों ने बहुत अच्छे से देखा है, सभी ने देखा होगा, आइसक्रीम सबको पसंद है, कमेंट बॉक्स में जो बताओ। कोन का जब आप लेते हैं आइसक्रीम, जब कोन की आइसक्रीम लेते हैं आप, तो आप देखते हैं कि ऊपर का जो सरफेस है वो गोल है, बाकी नीचे जो है वो स्लैंट हाइट है। तो यहाँ पे हम कहेंगे कि कोन ए फिगर सेकंड को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो ए, ए रिप्रेजेंट कर रहा है यहाँ पे सेकंड फिगर को। डन। तो आपको सिर्फ नाम देखना है और फिगर पहचानना है, that means that is बस। स्फेयर, स्फेयर मतलब यहाँ पे बॉल को स्फेयर बोला जाता है, तो यहाँ पे बॉल बहुत क्लियर व्यू में दिख रही है। Fourth one is your ball, तो ये रिप्रेजेंट कर रहा है बी को। स्फेयर हम किसको बोलेंगे, तो फिगर हमने पहचान के फोर्थ वाले को बॉल बोला। सिलेंडर, अगर मैं सी ऑप्शन देखूं सिलेंडर, तो सिलेंडर आप सबके घर में गैस सिलेंडर्स आपने देखे होंगे। तो गैस सिलेंडर्स मतलब सामने जब आप फ्रंट देखते हैं तो वो कर्व्ड है, सीधा है, स्ट्रेट है, ठीक है, उसकी जो हाइट है वो कर्व्ड है, सामने से देखने पे कर्व्ड है, ऊपर सर्कल है, नीचे सर्कल है। तो ऐसा फिगर यहाँ पर सिर्फ फिफ्थ वाला है, तो मैं कहूँगा सी जो सिलेंडर है ये फिफ्थ फिगर हमें यहाँ पे नजर आ रहा है, ये सिलेंडर है। क्लियर, कर्व्ड फिगर और ऊपर सर्कल नीचे सर्कल, डन। तो ये प्रिज्म नहीं कहलाएगा। कई बच्चे यहाँ पे गलती करते हैं, सर ये प्रिज्म है, दो बेस हैं और दोनों सिमिलर हैं। भाई प्रिज्म हम तब बोलते हैं जब लैट, जब आपकी लैटरल लाइंस हो, मतलब जब आपकी लाइन सेगमेंट्स होती हैं। क्लियर? चलिए यहाँ पे सी फिगर भी हो गया। क्यूबॉइड देखिएगा, क्यूबॉइड मतलब एक ऐसा फिगर जो सिक्स फेसेस के साथ बना हो, जहां पे आपके सिक्स रेक्टेंगल फेसेस दिखें, उसको आप क्यूबॉइड बोलते हैं। तो डी फिगर अगर आप देखें तो डी फिगर यहाँ कौन सा रिप्रेजेंट कर रहा है, क्यूबॉइड कौन रिप्रेजेंट कर रहा है? तो आप देखिएगा ये जो थर्ड फिगर है रेक्टेंगल, हर फेस आपको रेक्टेंगल बनता हुआ नजर आ रहा है, टोटल सिक्स फेसेस। तो यहाँ पे डी के लिए हम कहेंगे third figure is the best option. Done. Pyramid, pyramid का मतलब एक ऐसा पॉइंट जो पीक पे है और सारे साइड के ट्रायंगल आके उसके ऊपर मीट कर रहे हैं। तो यहाँ पे पिरामिड जो है वो उससे पहले फिगर में बन रहा है। ई, ई ऑप्शन के लिए यहाँ पे हमारा पिरामिड जो है वो फर्स्ट फिगर है। डन। बस ये मैच द फॉलोइंग करनी थी। पहला क्वेश्चन यहाँ पे इंपॉर्टेंट है। फिगर्स देख के आपको उनके नाम के साथ मैच करना है या नाम बताना आ सकता हो सकता है वो क्वेश्चन थोड़ा चेंज करके दे दें, वो आपको सिर्फ फिगर बना दें, आपको नाम लिखने हो, या वो नाम लिख दें आपको फिगर ड्रॉ करना हो। तो ये चीज आप अच्छे से तैयारी करके जाना। Give two new examples of each shape. अब हर शेप के लिए नया एग्जाम्पल दीजिए। देखिए कोन के लिए आप यहाँ पे जैसे ही कोन बना है इसको उल्टा करके बना दो, ये भी एक कोन है, ठीक है। तो कुल मिला के ये कर्व्ड हो रहा है तो ऊपर से कोन है, कोन को आप ऐसे लेटा दीजिए तो ये भी एक कोन है। डन। तो कोन के लिए ड्राइंग्स बनानी थी। Give two new examples of each shape. यहाँ पे आइसक्रीम का कोन हम बोल सकते हैं, बर्थडे कैप हम बोल सकते हैं, एग्जाम्पल्स हम दे सकते हैं, ठीक है। तो ये यहाँ पे ये जो कोन है, कोन के लिए हमने बोला यहाँ पर बर्थडे कैप, बर्थडे कैप, या हम बोल सकते हैं यहाँ पे आइसक्रीम का कोन, ठीक है। तो आइसक्रीम कोन एग्जाम्पल्स देने हैं वो हम दे रहे हैं। डन। कोन के बाद इन्होंने बोला है स्फीयर, तो स्फीयर आपकी बास्केटबॉल हो सकती है, आपका मून हो सकता है, आपका सन हमें दूर से देखने पे स्फीयर दिखता है, ठीक है। कोई भी प्लैनेट हमें दूर से देखने पे स्फीयर नजर आता है। तो यहाँ पे हमें स्फीयर के एग्जाम्पल देने हैं। बास्केटबॉल, वॉलीबॉल, आपकी फिर यहाँ पे टेनिस बॉल, तो आप कोई भी बॉल का एग्जाम्पल ले सकते हैं, आप यहाँ पे स्फीयर बता सकते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल्स देने हैं। सिलेंडर, तो सिलेंडर आपका एग्जाम्पल में देखूं तो सेल, पेंसिल सेल को आप सिलेंडर बोल सकते हैं। Pen, pen can also be a cylinder, ऐसा पेन अगर आप देखें तो ऐसे पेन हो सकता है कहीं आपको दिख जाए, ठीक है। क्यूबॉइड के एग्जाम्पल में हम बोल सकते हैं यहां पर बॉक्स, बुक, एग्जाम्पल देना है तो बॉक्स एंड बुक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है, ठीक है।
पिरामिड का एग्जाम्पल देना है तो पिरामिड का एग्जाम्पल आप यहाँ पे मुझे बताइए कमेंट बॉक्स में, पिरामिड आप किसको बोल सकते हैं। यहाँ पे कोई ऐसा एग्जाम्पल आपके आसपास दिखे, आप हिल, एक हिल देख सकते हैं जो हिल आपका ऐसे ऊपर आ रहा है, लेकिन आप बस एक ध्यान रखना कि जो ऊपर जाने वाले फेसेस हैं वो ट्रायंगल होने चाहिए, ठीक है। तो एग्जाम्पल देने को बोले थे, वो एग्जाम्पल्स हमने आपको बोल के बताए। चलिए मूव करते हैं इसके सेकंड क्वेश्चन की तरफ। सेकंड क्वेश्चन है what shape is your instrument box. आपका जो इंस्ट्रूमेंट बॉक्स है, आप स्टेशनरी से इंस्ट्रूमेंट बॉक्स खरीद के लाएं जिसमें आपके सेट स्क्वायर आया है, प्रोटेक्टर आया है, डिवाइडर आया है, वो बॉक्स का शेप कैसा है? तो हम कहेंगे वो एक क्यूबॉइड शेप है, ठीक है। हम ऐसा बोलेंगे जो हमारा शेप है वो एक क्यूबॉइड शेप है। उसकी थोड़ी सी आप थिकनेस दिखा दीजिए, तो ये आपका जो शेप है ये हम क्यूबॉइड शेप को बॉक्स बोल सकते हैं। अब ब्रिक, अब brick is again a cuboid shape, ये भी क्यूबॉइड होगा, ठीक है, ये भी क्यूबॉइड होगा। तो आपको बेसिकली दोनों में क्यूबॉइड सिखाया, ये ब्रिक का शेप भी हो सकता है। डन। अब match box, match box is again a cuboid, ठीक है, माचिस की डिब्बी। A road roller, it is a cylinder. Road roller आप देखिएगा सिलेंडर शेप का होता है, लेटा हुआ, ठीक है। तो आप, आपने अगर कभी रोड बनती हुई देखी है तो आप रोड रोलर देखेंगे वो ज़मीन के ऊपर इस तरीके से रोल करता है, इसलिए उसको रोलर बोला जाता है। तो रोड रोलर, यहाँ आप लोग क्रिकेट खेलते हैं तो पिच बनाना आप लोगों ने सीखा होगा, तो एक रोड के ऊपर रोल करवाने वाला रोड रोलर होता है जो कि सिलेंडर शेप का होता है। अ स्वीट लड्डू, अ लड्डू, लड्डू मतलब एक स्फेयर को हम बोल सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। एक प्रॉपर गोल किया हुआ एक स्फेयर आपको एक लड्डू खाने को दिया, बेसन का लड्डू, ठीक है। तो आप स्फेयर, ये स्वीट लड्डू को आप स्फेयर शेप बोल सकते हैं। तो ऐसे ये दो क्वेश्चन थे छोटे से, आपकी ये वीडियो आपके सामने थी, तो आप पूरी वीडियो को उम्मीद करता हूँ ये 10-15 मिनट की आपने वीडियो पूरी वॉच की होगी। चलिए तो अब मैं आपको यहाँ बताता हूँ कि फिफ्थ चैप्टर हमारा हो गया एंड। कंप्लीट थ्योरी मैं आपको दे चुका हूँ, कंप्लीट हर एक्सरसाइज के सारे क्वेश्चंस करा चुका हूँ। इस चैप्टर में जो फिफ्थ चैप्टर था Understanding Elementary Shapes, यहाँ पे टोटल 9 एक्सरसाइजेस थी और थ्योरी लेक्चर्स थे। तो आपको ये प्रॉपर एक अरेंज मैनर में अगर वॉच करना है तो इसके लिए, क्योंकि आप हैं class 6 में, तो आप सिंपल गूगल सर्च इंजन में जाके टाइप करिए Magnet Brains dot com. Magnet Brains dot com type करते ही आप आ जाएंगे हमारी वेबसाइट पे, जहां पे आपको class 6 का ऑप्शन मिलेगा। class 6 क्लिक करिए और आपको फाइनली सारे चैप्टर्स एक अरेंज फॉर्म में यहाँ पे अवेलेबल हो जाएंगे। डन। अब आपको विदाउट एनी एडवर्टाइजमेंट भी यहाँ पे सारे वीडियोस देखने को मिलेंगे। तो इतना आसान घर बैठे आप तैयारी कर सकते हैं Magnet Brains के प्लेटफॉर्म पे।
कंप्लीट सारे एग्जाम्स अगर आपके घर में, आपके रिलेशन में या आपके घर में आपके कोई बड़े भाई बहन हैं या कोई भी आपके टच में जो आपको लगता है किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, उन तक ये जरूर मैसेज पहुंचाइए कि Magnet Brains अकेला एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो लॉ की भी तैयारी करवा रहा है, यूपीएससी की भी तैयारी करा रहा है, आपको यहाँ पर रेलवेज की भी तैयारी करवा रहे हैं, बैंक सेक्टर की भी तैयारी करा रहे हैं। अगर आप ही के घर में कोई ऐसा बंदा है जो इंजीनियरिंग या डॉक्टर फील्ड में जाना चाह रहे हैं तो नीट एग्जाम और आईआईटी जेईई की भी तैयारी कंप्लीट Magnet Brains के प्लेटफॉर्म पे बेस्ट मटेरियल और बेस्ट टीचर्स अवेलेबल हैं। हंड्रेड परसेंट फ्री एजुकेशन है, किसी तरह का कोई कूपन कोड अप्लाई नहीं करना, किसी भी तरह की कोई सब्सक्रिप्शन फीस नहीं देनी, बस इतना सा मैसेज आपको सबके साथ शेयर जरूर करना है। तो सिर्फ आपको शेयरिंग करनी है यहाँ पर और वीडियो को लाइक जरूर करना है क्योंकि टीचर को मोटिवेट करना है। आपको जल्दी यहाँ पे पहले आपको ये पता चले कि कौन सी वीडियो फ्लोट हुई है, कौन सी नई वीडियो आई है आपकी क्लास से रिलेटेड या एजुकेशन से रिलेटेड। अगर ये नोटिफिकेशन चाहिए तो आप चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन जो प्रेस कर दीजिए। किसी भी तरह की कोई फीस पे नहीं करनी है आपको। क्लियर? आप हमें फॉलो कर सकते हैं इंस्टा के थ्रू, आप हमें फॉलो कर सकते हैं फेसबुक, ट्विटर और टेलीग्राम के थ्रू भी। आप चाहें तो ट्वेंटी फोर बाई सेवन आप हमें मोबाइल पे भी एप्लीकेशन के थ्रू फॉलो कर सकते हैं, मतलब आप एप्लीकेशन के थ्रू भी सारी वीडियोस को वॉच कर सकते हैं। मोबाइल पे भी अब आपके वीडियोस अवेलेबल है। तो हंड्रेड परसेंट फ्री एजुकेशन से Magnet Brains के प्लेटफॉर्म पे मिलते हैं नए चैप्टर में। तब तक के लिए अपना ध्यान रखो। Bye and take care.